तो दोस्तों अगर आप induction ढूंढ रहे हैं और अगर आप इस वीडियो पे आ चुके हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप एक सही वीडियो पे आए हैं। आपको इस वीडियो के बाद में कोई और वीडियो की देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये मेरा आपके साथ प्रॉमिस है। बस इस वीडियो को पूरे आखिरी तक पूरा का पूरा देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाता है जब भी हम induction लेने जाते हैं। आपका कोई भी बजट हो, अगर आपका 1500 से कम बजट है तो भी ये वीडियो आपके लिए सही है, 2000 से कम बजट है तो भी ये वीडियो आपके लिए सही है, 2500 से कम बजट है तो भी मैं आपको कुछ रिकमेंड करने वाला हूं। और अगर आपका बजट 3000 है, जो कि सबसे अच्छा और सबसे बढ़िया बजट है, तो भी मेरे लिए आपके लिए बेस्ट ऑप्शन इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की है, मेरी टीम ने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की है और आपके लिए पांच ऐसे best induction मैं आज बताने वाला हूं जो 2021 के लिए सबसे बेस्ट हैं। अगर आप 2021 के बाद ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा लेटेस्ट 2022 का भी। तो दोस्तों अगर आप सीरियसली कुछ बाय करना चाहते हैं, induction सीरियसली बाय करना चाहते हैं, तो ये वीडियो पूरा देखिए, नहीं तो आप ये वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। तो मेरा नाम है कंचन पटेल और मैं हूं आपका Shopping Guru, और ज़्यादा देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारी लिस्ट नंबर पाँच से, और नंबर पाँच पे हमने रखा है Pigeon का 1800 वाट बाई Stovekraft। ये जो induction है ये खास इसलिए है क्योंकि ये तेरह सौ पचास रुपये में ही अभी मिल रहा है और इतने कम प्राइस में इतना अच्छा induction जो आपको मिलता है तो बात ही कुछ और है, क्योंकि इसकी जो रेटिंग्स है और रिव्यूज़ है हमने काफ़ी जगह काफ़ी प्लेटफॉर्म पे चेक किया तो चार रेटिंग्स इसको मिल रही है पाँच में से। इसका मतलब ये है कि जितने भी कस्टमर्स ने इसे यूज़ किया है वो बहुत अच्छे सेटिस्फाइड है इस प्रोडक्ट से। फीचर्स की अगर बात करें तो सात मोड्स इसमें दिए हुए हैं। इसमें ऑटो स्विच ऑफ का ऑप्शन है, अगर आप टाइमर सेट कर देंगे तो ये अपने आप स्विच ऑफ हो जाता है। इसमें हाई ग्रेड इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन किया हुआ है, इसका मतलब यह है कि जब ज़्यादा गर्मी होता है, ज़्यादा गर्म होता है तो भी बहुत अच्छे से सस्टेन कर जाता है, उससे जो इक्विपमेंट है उसकी ड्यूरेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ती है। और वन ईयर की वारंटी के साथ में आपको मिलता है। इसका जो टॉप होता है वो आ, कार्बन और स्टील के कंपोजिट से बना होता है, तो बहुत अच्छी ड्यूरेबिलिटी ये देता है। साथ में 93% इसको एनर्जी सेविंग बता रहे हैं कंपनी, तो अगर वो अस्सी परसेंट या सेवेंटी परसेंट भी करेगा तो भी बहुत अच्छी बात है। तो अगर आप कम रेंज में जाना चाह रहे हैं, पंद्रह सौ के अंडर में जाना चाह रहे हैं, तो सबसे बेस्ट ऑप्शन मैं आपको बताता हूँ कि यही है। छोटा सा इसमें खासी खामी ये है कि ये पुश बटन वाला है, इसमें जो बटन्स दिए हुए हैं वो पुश बटन दिए हुए हैं और आजकल टच स्क्रीन लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। तो अगर आपको पुश बटन से उतना तकलीफ नहीं है तो आप ज़रूर इस पे जा सकते हैं, बहुत बढ़िया आपको रिजल्ट्स इसके मिलेंगे और आप बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड होंगे। तो दोस्तों अगर बात करें हमारे चौथे नंबर के induction के बारे में, तो चौथे नंबर पे भी हमने Pigeon को ही रखा है, लेकिन अगर आपको पुश बटन वाला नहीं चाहिए तो ये पूरा टच स्क्रीन आता है। इसका जो टॉप होता है वो ग्लास टॉप होता है और बहुत ही यूनिक डिज़ाइन में आता है, कुछ इस तरीके से दिखता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं।
और पूरे के पूरे फीचर सेम है हमारे जो पाँचवें नंबर के induction है उससे। इसमें आठ मेन्यू दिए हुए हैं, ये टच स्क्रीन है, ये इसकी खास बात है। बाकी इलेक्ट्रिकल ग्रेड का बना हुआ है, अच्छी इलेक्ट्रिकल ग्रेड का, तो बहुत अच्छे से इसका एफिशिएंसी मिलता है। वन ईयर की वारंटी के साथ में आता है। और इसकी अगर प्राइसिंग की बात करें तो साढ़े पंद्रह सौ के अराउंड ये मिलता है, मतलब आपको दो तीन सौ रुपये ज़्यादा देना होगा, लेकिन ये आपको टच स्क्रीन और ग्लास टॉप में मिल जाएगा और बहुत यूनिक भी दिखता है। रेटिंग्स की अगर बात करें तो इसको 3.8 रेटिंग मिली है पाँच में से, रेटिंग्स भी काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों अगर बात करें नंबर तीसरे induction के बारे में तो जो बहुत फास्ट है, 2100 वाट इसमें दिए हुए हैं और बहुत ही जल्दी कुकिंग करता है। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग के बारे में तो उनतीस सौ पचास रुपये का जाता है। रेटिंग्स की अगर बात करें तो 4.5 रेटिंग मिली है, मतलब जिस जिस कस्टमर्स ने इन्हें लिया है बहुत ही अच्छे फीडबैक्स उन्होंने दिए हैं इस induction के लिए। फीचर्स की अगर बात करें तो सबसे पहला तो बहुत यूनिक दिखता है, कोई भी इसे देखता है तो उसे ज़रूर ये पसंद आता है। ग्लास टॉप के साथ में आपको मिलता है। इसमें इंडियन मेन्यू के हिसाब से ऑप्शन दिए हुए हैं, जो एक बहुत खास बात है। वन ईयर की वारंटी के साथ में आपको मिलता है। इसमें आप टाइम सेटिंग कर सकते हैं, जीरो से तीन घंटे तक आप टाइम सेटिंग कर सकते हैं, उसके बाद ये ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है। और इसमें एक खास फीचर ये है कि मैनुअल मोड पे है, और मैनुअल मोड मतलब कि आप 120 से 2100 वॉट तक इसे सेट कर सकते हैं और अपने ज़रूरत के हिसाब से इसे बहुत फास्ट और बहुत स्लो भी कर सकते हैं। तो ये आपके हाथ में हो जाता है पूरा, जो कि बहुत खास बात है। ड्यूरेबल है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा सर्विस देता है और बहुत बेस्ट रहेगा। ये Philips एक नामी कंपनी है, तो Philips का अगर आप तीन हज़ार के अंडर कुछ देख रहे हैं और Philips में जाना चाहते हैं तो ये induction बहुत बेस्ट रहेगा। तो अगर बात करें नंबर दूसरे induction के बारे में, जो हमारे यहाँ भी यूज़ कर रहा हूँ मैं पिछले दो सालों से, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट्स हैं, मुझे अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई है। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग के बारे में तो आपको ढाई हज़ार के अंदर में ही आराम से मिल जाता है, तेईस सौ पचास रुपये का ये आपको मिल जाएगा। मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, वहां जाके आप इसे परचेस कर सकते हैं। बात करें इसकी रेटिंग्स के बारे में तो इसे चार रेटिंग मिला है पाँच में से, तो कस्टमर्स बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड है इस प्रोडक्ट से भी। अगर फीचर्स की बात करें तो इसमें आठ मोड दिए हुए हैं। सबसे खास बात यह है कि इसमें एक टर्बो मोड दिया है, जिससे आप बहुत फास्ट कुकिंग कर सकते हैं। और ग्लास टॉप है, बहुत यूनिक दिखता है। और Kent एक नामी कंपनी है, तो अगर आप Kent पे भरोसा करते हैं, ट्रस्ट करते हैं, तो ये एक बहुत अच्छा और आसान वे हो जाता है आपको ट्रस्ट करने के लिए induction पे भी। इसमें खास बात यह है कि इसमें ओवर हीटिंग का ओवर हीटिंग पे स्विच ऑफ हो जाता है, मतलब कि अगर बहुत ज़्यादा induction गर्म हो चुका है तो वो कुछ देर के लिए स्विच ऑफ हो जाता है। तो ये एक बहुत खास फीचर है जो इसको बहुत ज़्यादा ड्यूरेबिलिटी देता है और induction भी कम ख़राब होने के चांसेस होते हैं। कीप वार्म का फंक्शन बहुत बढ़िया है, तो अगर आप कोई चीज़ गर्म रखना चाहते हैं कुछ देर तक तो आप कीप वार्म पर रख दीजिए, वो आराम से धीरे धीरे गर्म करता रहेगा, उससे कोई खाना जलेगा भी नहीं, बस गर्म का गर्म ही रहेगा।
इसका जो आ, मिल्क बॉइलिंग का एक स्विच है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि जब भी आपको दूध गर्म करना हो बस आप उस स्विच को दबा दीजिए, वो दूध ना तो बाहर आएगा ना उफ उफने का, कुछ नहीं होगा। बहुत बढ़िया तरीके से दूध गर्म हो जाता है, बिल्कुल बॉईल होता है। उसके बाद में कीप वार्म के फंक्शन पे ऑटोमेटिक वो स्विच हो जाता है। तो ये एक बहुत स्मार्ट तरीका है और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है। बस इसकी एक जो खामी है वो ये है कि आप इसमें प्लस और माइनस से इसके जो वॉट्स हैं वो सेट नहीं कर सकते हैं। अगर आपको मैनुअल मोड चाहिए तो ये मैनुअल मोड पे नहीं जाता है। तो काफ़ी सारे लोग परेशानी में आ जाते हैं कि अगर उनको बहुत फास्ट कुछ कुकिंग करना हो तो वो जो प्लस के बटन से पूरा फुल इसको 2000 वाट पे करना चाहेंगे, तो ये वैसा इसमें फीचर नहीं है। तो दोस्तों अगर फाइनली बात करें हमारे नंबर वन के induction के बारे में तो वो है Prestige की तरफ से। और अगर बात करें इसके वोल्टेज के बारे में तो 2000 वाट का आता है, Prestige की तरफ से आता है। प्राइसिंग की अगर बात करें तो तीन हज़ार रुपये के अंडर में आपको मिल जाता है। 299 का ये आपको आराम से मिल जाता है। रेटिंग्स की बात करें तो 4.5 रेटिंग्स इसे मिली है, जो कि बहुत बढ़िया बात है। पाँच में से इसे आ, मतलब कि 4.5 रेटिंग्स मिली है। बात करें अगर इसके फीचर्स के बारे में तो इसमें इंडियन मेन्यू दिया हुआ है, बहुत बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी है और बहुत अच्छी डिज़ाइन के साथ में ये आपको मिलता है। इसका जो टॉप है वो ग्लास का होता है, पूरा टच स्क्रीन आता है और बहुत यूनिक दिखता है। आप यहाँ इसे देख ही सकते हैं। इसका एक फीचर ये है कि इसमें वेसल काउंटर दिया है, मतलब कि अगर आप इस पर कुकर चढ़ाते हैं तो वो आप तीन सीटी या चार सीटी के बाद में वो ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेता है कि अब कुकर पे खाना पक चुका है और वो उसको कीप वार्म के फंक्शन पे स्विच कर देता है। तो ये एक बहुत बढ़िया बात है। आप इसे कीप वार्म का फंक्शन मैनुअल भी यूज़ कर सकते हैं। किसी भी खाने को अगर आपको बस गर्म रखना है तो ये फंक्शन बहुत काम आता है। इसमें ऑटो वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है। इसका मतलब ये है कि आ, जब वोल्टेज का फ्लक्चुएशन आता है घर में तो इसके ख़राब होने के चांसेस कम होते हैं और ये उस फ्लक उस फ्लक्चुएशन को भी सहन कर जाता है और उसके हिसाब से आ, काम करता है। साथ में इसमें बहुत ज़्यादा गर्म टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है, तो अगर बहुत ज़्यादा गर्म होता है या फिर वोल्टेज का प्रॉब्लम है तो अपने आप को बहुत अच्छे से ही एडजस्ट कर लेता है। तो दोस्तों हमारी लिस्ट का सबसे बेस्ट है और अगर आप इस पे जाएंगे तो कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला। हमने बहुत ज़्यादा रिसर्च करके और ये जो फर्स्ट वाला induction है इसे चूज़ किया है। तो दोस्तों यही था हमारा induction की लिस्ट और मुझे उम्मीद है कि आप सभी को पसंद आया होगा। और अगर मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो तो ये Video को लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इस पर हम ऐसे ही अच्छे अच्छे टॉप रिव्यूज़ लाते रहते हैं, अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स के बारे में बातें करते रहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट Video.